हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे। साथियों, आज हम बात करने वाले हैं इंडियन नेवी का जो अग्निवीर रिक्रूटमेंट है, तो इसमें आपका फाइनल ज्वाइनिंग के समय आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाना है। अभी तो जैसे बच्चों के ज्वाइनिंग होने वाली है, तो आप सभी लोग को पता है कि आप सभी लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हो कि ये डॉक्यूमेंट तैयार करने हैं, वो डॉक्यूमेंट तैयार करने वाले, मतलब इवन आप सभी लोग को अभी सभी डॉक्यूमेंट तैयार करना है इवन। तो ये सभी चीज़ की जानकारी मैं पूरा कंप्लीट इस वीडियो में दूंगा और इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा कि आपको पुलिस वेरिफिकेशन कैसा रहेगा, फिर से कैरेक्टर कैसा रहेगा आपका, फिर से आपका रिस्क सर्टिफिकेट कैसा रहेगा, पेरेंटल कंसेंट फॉर्म कैसा रहेगा, अंडरटेकिंग कैसा रहेगा, फिर से आपका सेल्फ डिक्लेरेशन कैसा रहेगा, फोटो कैसा रहेगा, आधार कार्ड कैसा रहेगा, पैन कार्ड कैसा रहेगा। और I N S Chilka में जाने से पहले आपको मतलब पूरा डॉक्यूमेंट तैयार कर लेना है, डोमिसाइल कैसा रहेगा, ये सभी चीज़ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। जो भी ज्वाइनिंग टाइम कैरी किया जाता है, ये सभी डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताऊँगा। तो ये वीडियो देखने के बाद ना, ये सिंगल वीडियो देखिए, थोड़ा लंबा होगा बट हाँ, नॉलेज पूरा भरपूर मिलेगा। जितना मैं जानता हूँ उतना मैं आपको बताने का प्रयास करूँगा। ओके, ठीक है दोस्तों, बात करते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल आपका पैन कार्ड होना मैंडेटरी है, ठीक है ना। पैन कार्ड होना बहुत ज़रूरी है। अगर ये नहीं हुआ तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि जो आपका सैलरी है ना, आपका जो सैलरी है पैन कार्ड के बिना कैसे आएगा, आपका अकाउंट खोला जाएगा, बैंक अकाउंट खोला जाएगा, तो इसलिए आपका पैन कार्ड होना ज़रूरी है। दूसरी चीज़, आपका आधार कार्ड मतलब मैं एकदम पूरा मैंडेटरी है। आधार कार्ड के जो भी नेम है ना, फादर्स नेम है ना, ये टोटल चीज़ें आपके मतलब ऑल डॉक्यूमेंट से रिलेट करने चाहिए। जो भी चीज़ें देखी जाएगी आपके आधार कार्ड से आपका मैच किया जाएगा। ओके, तो आप सभी लोग के अगर आधार कार्ड में कोई इशू है, जैसे नेम से या सर नेम से रिलेटेड कुछ भी इशू है, तो आप एड्रेस वगैरह से रिलेटेड तो आप चेंज करवा सकते हो, अभी भी टाइम है। ओके साथियों, अभी हम लोगों ने बात किया आधार आपको लेकर जाना है, आधार, आधार कार्ड लेकर जाना है, फिर से आपका पैन कार्ड लेकर जाना है और पैन कार्ड लेकर जाना है और आधार कार्ड लेकर जाना है, ठीक है ना। और साथियों, सबसे पहले तो बात, मेन तो बात वही हम लोग करना भूल गए। पहला चीज़ तो आपका लगेगा आपका ज्वाइनिंग, आपका ज्वाइनिंग लेटर ले जाना है, ठीक है ना। और हाँ, ठीक है, सभी डॉक्यूमेंट्स का छः कॉपी ले जाना है, छः कॉपी, छः कॉपी सभी डॉक्यूमेंट्स का छः छः जीरोक्स लेकर जाइएगा, छः छः फोटो कॉपी लेकर जाइएगा। और फिर से आपका टेंथ का मार्कशीट लगेगा, मार्क्स कार्ड लगेगा, फिर से आपका ट्वेल्थ का मार्क्स कार्ड लगेगा, फिर से आपका टेंथ और ट्वेल्थ का जो है पासिंग सर्टिफिकेट लगेगा, ठीक है ना, पासिंग सर्टिफिकेट लगेगा।
टेंथ और ट्वेल्थ का पासिंग सर्टिफिकेट लगेगा। उसके बाद आपका माता और पिता, माता पिता माता पिता का जो मदर एंड फादर का ज्वाइंट फोटोग्राफ चाहिए, ज्वाइंट एकदम फोटोग्राफ चाहिए। जैसे यहाँ पर आपके मम्मी मम्मी और यहाँ पर आपके पापा जी, ऐसा नहीं कि बीच में आप हो जाना, तो ऐसा नहीं करना, बस आपका मदर एंड फादर रहेंगे, ठीक है ना। पेरेंट्स का फ़ोटो चाहिए। उसके बाद बात करते हैं और क्या चाहिए, तो उसके बाद कुछ आपका एक और इम्पोर्टेंट है डोमिसाइल, बहुत इम्पोर्टेंट है, इसी का मेन रोल है। डोमिसाइल से रिलेटेड ही मेन रोल डोमिसाइल का ही होता है। At document verification N S का मेन रोल होता है डोमिसाइल का, क्योंकि बहुत सारे लोग मतलब जहाँ से कटअप कम जाती है वहाँ का बनवा लेते हैं, तो इसलिए थोड़ा डोमिसाइल को लेकर काफ़ी सख्ती बरती जाती है। तो इन सब चीज़ों में थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, डोमिसाइल आपका सही होना चाहिए, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट, अब बात करेंगे जो भी है अपेंडिक्स में जो भी दिया गया है उस पर चर्चा करेंगे। ये तो आप सभी को नॉर्मल जो बेसिक डॉक्यूमेंट्स है ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है ना। और हाँ, एक माता माता पिता का माता पिता का आपको आधार कार्ड लेकर जाना है, ठीक है ना। आपको माता पिता का आधार आधार कार्ड लेकर जाना है, ठीक है। अगर आपके भाई बहन हैं तो आप उनका भी आधार कार्ड लेकर जाइएगा, ठीक है ना। जीरॉक्स लेकर जाइएगा, सिर्फ और सिर्फ माता पिता या भाई बहन का आधार कार्ड का जीरॉक्स भी लेकर जाइएगा तो चल जाएगा, ठीक है। इवन देखिए, मैं ये वीडियो सेपरेट मैं आपको बताने वाला हूँ Indian navy S S R M R वाले कैंडिडेट्स के लिए। ये मतलब एकदम सेपरेट वीडियो होने वाला है जिसमें हम पूरा मतलब JOINING INSTRUCTIONS को बात करेंगे। ज्वाइनिंग अग्निवीर जो S S R M R के लिए JOINING INSTRUCTIONS होने वाला है क्या रहेगा, ये पूरा चर्चा करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सीधे सीधे आपको पहला में दिया गया है कि आपका मतलब आई एन एस चिल्का में आपको रिपोर्ट करना है, जो भी डेट दिया गया है उस पर आपको रिपोर्ट करना है। दूसरी चीज़ आपको पूरा डिस्टेंस समझाया गया है कि चिल्का जो है भुवनेश्वर से सौ किलोमीटर है, सॉरी सौ किलोमीटर है, और बहरामपुर से अड़सठ किलोमीटर है, ठीक है। और साथ ही बात करते हैं फिर से आपको नियरेस्ट स्टेशन, आपके लिए नियरेस्ट स्टेशन है चिल्का से, जैसे बालूगांव, और बालूगांव से वहाँ मतलब नौ दस किलोमीटर है, यही जो है डिस्टेंस आपको समझाया गया। बात करते हैं यहाँ पर एकोमोडेशन एंड क्लोथिंग को लेकर कुछ चीज़ें यहाँ पर दी गई है, जैसे आपको क्या-क्या कैरी करना है। तो आपको देखिए लिखा तो बहुत कुछ है, वैसे लिखा बहुत कुछ है, मैं आपको बताता हूँ सीधी तौर पे एक चीज़ बताता हूँ एक, क्योंकि ये चीज़ें मैंने खुद अपने जीवन में मैंने देखा हूँ। तो जो भी डेली नीड्स है ना, डेली नीड्स मतलब आप लोग समझ गए होंगे, उतना अच्छा से नहीं समझाना पड़ेगा कि चड्डी बनियान ये सब, तो इतना समझदार हैं आप लोग, समझ गए हैं। आपको वहाँ स्टे करना है तो मतलब दो दो सेट तो चाहिए ही, दो दो सेट आपको मतलब ले लेना है, दो लोअर दो टी शर्ट और एक अच्छा शू, कोई भी रनिंग शू, और स्विमिंग ग्लासेस गोगल्स होगा तो ले लेना, स्विमिंग गोगल्स भी अच्छा रहेगा। और बात करते हैं ये नेल कटर ये सब तो आपके पास है तो ले सकते हैं, बाकी अगर अदरवाइज आप ख़रीदना चाहो तो ख़रीद कर ले सकते हैं। टूथपेस्ट ये सब आप ले सकते हैं। बाकी भाई जो भी डेली नीड्स का चीज़ें हैं ना, सेविंग क्रीम जो है सिर्फ ओनली मेल कैंडिडेट्स ले जा सकते हैं। और जो रेजर जो होगा विदाउट ब्लेड वाला रेजर होगा, जैसे जिलेट गार्ड टाइप का होता है ना, सेवन सेव तक चलता है, तो वो सब आप ले जा सकते हैं। जो ये ब्लेड लगाकर अपन किया जाता है अपने से, तो उस वो नहीं चलेगा, क्योंकि जो भी है मतलब धारदार चीज़ें हैं ना, नोकीली चीज़ आप नहीं ले जा सकते हैं अंदर इन कैंपस। आपको मतलब वही चीज़ें अलाउ है जो यहाँ पर लिखा गया है। हेयर तेल भी ले सकते हैं फिर से यही सब। और कैश जो है, मेन बात करते हैं कैश, आपके पास पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर तो मेंशन किया गया है ढाई हज़ार रुपये आपको पास चाहिए ही चाहिए। और बाकी ये सब स्विमिंग के लिए बताया गया है कुछ। और देखिए जो आप एक चीज़ यहाँ पर देखिएगा कि आप अपना जो हेयर कट है ना, आपको अपना हेयर कट जीरो साइज पर करवा कर जाना होगा। और गर्ल्स की बात करें तो साइड से जीरो होगा और टॉप पर थ्री से फोर इंच, यहाँ इवन फोर से फाइव इंच भी रखते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये चीज़ें हैं। और भी ये बात है आपका जो यहाँ पर दिया गया है आपका मैट्रिक एंड टेन प्लस टू का सर्टिफिकेट मार्कशीट, एंड फिर आपके पास domicile certificate in original six photocopies of same, मतलब सबका छः छः कॉपी मैंने अभी पहले ही बता दिया, तो ये लेकर जाना है। और हाँ नॉन ये देखिए प्री कैरेक्टर वेरिफिकेशन जो है आपको बनवाना है। आप इस ये चीज़ें अपेंडिक्स जो है ये अपेंडिक्स पे ही समझाता हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपका है पुलिस वेरिफिकेशन। तो पुलिस वेरिफिकेशन आपको यहाँ पर मतलब अपना डिटेल्स को कर देना है और उसके बाद यहाँ पर आपका एसपी का सिग्नेचर होगा, ठीक है ना, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस का सिग्नेचर होगा, एसपी का सिग्नेचर होना ही चाहिए। और यहाँ पर देख सकते हो कि online police verification form issue by concern authority will be acceptable, means आप जो है पुलिस वेरिफिकेशन को ऑनलाइन भी ले जा सकते हैं। और बात है कि आप ऑफलाइन बनवाना चाहते हैं तो आप ऑफलाइन इस फॉर्मेट अपेंडिक्स, अपेंडिक्स ए को आप पुलिस वेरिफिकेशन बनवा सकते हैं।
बात करते हैं अपेंडिक्स बी जो है प्री कैरेक्टर वेरिफिकेशन है, इसमें आपको फर्स्ट गैजेट ऑफिसर से सिग्नेचर करवाना होता है और फिर से आप प्रिंसिपल से भी करवा सकते हैं या फिर ऑफि, ऑफि, कोई भी मतलब ब्लॉक ऑफिसर से करवा सकते हैं एंड फिर से आप विलेज प्रधान या सरपंच से भी करवा सकते हैं, यानी डिस्ट्रिक्ट रेवेन्यू ऑफिसर से भी करवा सकते हैं। तो ये चीज़ें हैं जो कि pre character verification appendix B मैंने देखा। और सी में है जो नॉन जुडिशियल स्टाम्प लगेगा दस रुपये का, और यहाँ पर मतलब अपना फ़ोटो वगैरह लगाकर अपना यहाँ पर पूरा डिटेल सबमिट करना है। अगेंस्ट एनी क्लेम, तो आपके पास आपके ऊपर कोई क्लेम तो नहीं है, ये चीज़ें इस पर्पज़ से ये फॉर्म दिया गया है। और इवन आपका यहाँ पर सिग्नेचर होगा, यहाँ पर सिग्नेचर होगा लाइक that कुछ भी, और यहाँ पर नोटरी का मतलब आपका सिग्नेचर होगा आपके, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। बात करते हैं अपेंडिक्स डी का, तो ये पेरेंटल कंसेंट फॉर्म है। तो यहाँ पर पेरेंट्स का सिग्नेचर आपका होगा कि आपके पेरेंट्स एग्री हैं या नहीं, और यहाँ पर पूरा डिटेल भी भरना होगा, उनके मोबाइल नंबर्स एंड उनका पूरा कॉन्टैक्ट डिटेल्स, एंड यहाँ पर एक विटनेस भी डालना है, कोई भी witness as your family member भी हो सकते हैं विटनेस के रूप में, नहीं तो आप अपने नाइबर्स को भी बना सकते हो। एंड बात करते हैं ई जो है लास्ट सेल्फ डिक्लेरेशन, तो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है, तो यहाँ पर देख लियो यही सब है। और आपको सीधे सीधे सब पर नो करना है, कोरोना रिलेटेड चीज़ें हैं, जैसे आप एग्जाम टाइम गए थे तो सेल्फ डिक्लेरेशन आपको भरवाया गया था, सेम उसी टाइप से यहाँ पर आपको पहले से डाल देना है और डेट डाल देना है। ये आपको पहले से नहीं भरना है, पहले से भर कर नहीं ले जाना है, वहाँ पर सामने भरना है, वहाँ पर सामने भरना है एट ज्वाइनिंग टाइम। तो इस, इसको आप मत भरना, ठीक है ना, इसको सादा लेकर जाना है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, आप देख लें।